नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के स्पेशल सेगमेंट whats trending में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। आज whats trending में बड़ी दिलचस्प चीजें डिस्कस की जाने वाली है, जिनमें से कुछ काफी कंट्रोवर्शियल हो सकती है। आज चर्चा होगी कि जब अभिनेत्री पूजा हेगड़े से एक इंसान ने Naked तस्वीर दिखाने को कहा तो अभिनेत्री ने जवाब क्या दिया। उसके बाद बात करेंगे कि कंगना रनौत ने तापसी पन्नू को बी ग्रेड एक्ट्रेस क्यों कह दिया और इसके अलावा कंगना ने तापसी के लिए क्या-क्या बातें कही हैं। चर्चा इस बात पर भी होगी कि कंगना रनौत के ट्वीट्स को डिलीट क्यों किया जा रहा है और रिहाना के एक ट्वीट के बाद पूरा बॉलीवुड एकजुट कैसे हो गया है और ट्विटर ने इस पर कैसे रिएक्ट किया है। और अंत में बात होगी कि आज ट्विटर पर सब सरकार के साथ-साथ बॉलीवुड के अभिनेताओं पर नाराजगी जताते हुए क्या मीम्स बना रही हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं पूजा हेगड़े से मांगी गई Naked पिक्चर के बारे में। आपको बता दें कि अभिनेत्री पूजा हेगड़े ने कल Instagram पे आस्क मी एनीथिंग वाले फीचर का इस्तेमाल करते हुए लिखा था पोस्ट अ पिक्चर ऑफ। इसी पर एक इंसान ने लिखा था Naked. पूजा हेगड़े ने बड़े दिलचस्प तरीके से जवाब देते हुए अपने पैरों की तस्वीर पोस्ट कर दी और लिखा नंगे पांव। उनके सिचुएशन को हैंडल करने के इस तरीके को देखकर, उनके इस ह्यूमर को देखकर फैंस ने उन्हें बहुत सराहा। अब चलिए आपको बताते हैं कि कंगना रनौत तापसी पन्नू के बारे में क्या-क्या बातें कर रही हैं। तापसी पन्नू ने एक ट्वीट में लिखा था कि अगर एक ट्वीट आपकी एकता को हिला देता है, एक मजाक से आपका विश्वास डगमगा जाता है, एक शो से आपकी आस्था हिल जाती है, तो आपको अपने वैल्यू सिस्टम पर काम करने की जरूरत है, ना कि बाकियों के लिए प्रोपेगेंडा टीचर बनने की। कंगना रनौत ने इसे लेकर तापसी पन्नू को डम्बो, अगली, बी ग्रेड एक्ट्रेस और पता नहीं क्या कुछ कह दिया है। सबसे पहले उन्होंने लिखा कि अगर तेरी माँ को मैं गाली दूं तो वो तुम्हारे विश्वास को हिला देना होगा। आगे उन्होंने लिखा है डम्बो। आगे लिखती गई कि नेशनल प्लेटफॉर्म पे क्या तुम्हारी माँ का अपमान करूं? मैं जानती हूं तू बस अपना प्यार मजबूत करेगी, तभी तेरे जैसे दूसरों की रोटियों पर पलने वाले पालतू होते हैं और कुछ नहीं कर पाते। आगे लिखा है चुप कर अब। कंगना रनौत यही नहीं रुकी, अपने अगले ट्वीट में देशभक्ति के नाम पर उन्होंने तापसी को बी ग्रेड एक्ट्रेस भी कह दिया और उन पर फ्री फंड में खाने का इल्जाम तक लगाया। आगे उन्होंने और भी कई घटिया बातें लिखी। उन्होंने तापसी के लिए लिखा कि तापसी की इकलौती उपलब्धि सस्ती कॉपी बनना है। जब से उन्होंने खुद को कंगना की तरह स्टाइल करना शुरू किया है तब से लोगों की नजर में आई है। आगे उन्होंने तापसी को अत्याचारी, बदसूरत, एंटी नेशनल और बहुत कुछ अपमान करने वाला कह दिया है। आपको बता दें कि कंगना रनौत पहले भी तापसी पन्नू के साथ ऐसे बर्ताव के लिए चर्चाओं में रह चुकी है। अब चलिए आगे बात करते हैं उन कंगना रनौत के ट्वीट्स के बारे में जिन्हें डिलीट कर दिया गया है। अपने डिलीट किए गए पहले ट्वीट में उन्होंने क्रिकेटर्स की तुलना कुत्तों से कर दी थी। अपने ट्वीट में उन्होंने रोहित शर्मा के ट्वीट पर जवाब देते हुए लिखा था कि सारे क्रिकेटर्स धोबी के कुत्ते जैसे क्यों साउंड कर रहे हैं, ना घर के ना घाट के। किसान ऐसे कानूनों का विरोध क्यों करेंगे जो उनके ही भले के लिए बनाए गए हैं, ये सारे आतंकवादी हैं। आगे लिखा है से दैट ना, इतना डर लगता है।
एक और ट्वीट था जिसमें उन्होंने न्यूज एजेंसी के ट्वीट का जवाब दिया था। न्यूज एजेंसी के ट्वीट में यूएस के फार्म लॉज को समर्थन देने की बात लिखी थी, जिस पर कंगना ने जवाब दिया था, लिबरूज ये सुनो, तुम्हारा बाप गजनी भी तुम्हें बचाने नहीं आया, भाग गया। अब चलिए आपको बताते हैं कि रिहाना के एक ट्वीट ने बॉलीवुड को एकजुट कैसे कर दिया है। रिहाना ने फार्मर्स प्रोटेस्ट की एक तस्वीर शेयर करते हुए लिखा था, why are we not talking about this. रिहाना के एक ट्वीट पर पहले तो कंगना ने उन्हें ही जलील करने की कोशिश की थी, लेकिन बॉलीवुड के कई अभिनेता लोगों से अपील कर रहे हैं कि बाहरी लोगों की वजह से अपनी सरकार से भरोसा ना उठाएं। अजय देवगन, सुनील शेट्टी, करण जौहर, इनके अलावा सचिन तेंदुलकर, रोहित शर्मा जैसे और कई बड़े चेहरे हैं जो लोगों से अपनी सरकार पर विश्वास करने की मांग करते हुए हैशटैग इंडिया अगेंस्ट प्रोपेगेंडा का इस्तेमाल कर रहे हैं। मिया खलीफा और ग्रेटा थनबर्ग ने भी भारत के किसानों के समर्थन में ट्वीट किए हैं। आपको बता दें कि भारत के सारे सेलिब्रिटीज का सरकार का इस तरीके से साथ देना लोगों को जरा कम पसंद आ रहा है। लोगों के नाराज होने के साथ साथ मीम मटेरियल्स भी उन्हें मिल गया है। बॉलीवुड को एंटी नेशनल बताते हुए बहुत सारे ट्वीट्स बनाए जा रहे हैं और ट्विटर पर Indian farmers human right trend कर रहा है। सचिन तेंदुलकर के ट्वीट को लेकर एक शख्स ने लिखा है कि बस एक ट्वीट में सचिन गॉड तेंदुलकर से गोदी तेंदुलकर बन गए हैं। एक ट्वीट है, उसमें एक न्यूज शेयर की गई है जिसमें लिखा गया है कि यूएस फार्म लॉज को समर्थन दे सकता है, मगर वो प्रोटेस्ट की वजह से किसानों के लिए भी परेशान है। इसके साथ ट्वीट में लिखा गया है, पूरी दुनिया किसानों का समर्थन कर रही है। एक ट्वीट में दिल्ली बॉर्डर पर किसानों को रोकने के लिए की गई तैयारियों की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा गया है, यकीन मानिए ये दिल्ली का बॉर्डर है, चाइना या फिर पाकिस्तान का नहीं। अंत में आपको कुछ तस्वीरें दिखा देते हैं जो आपको लोगों के इस वक्त बॉलीवुड स्टार्स के लिए गुस्से को दिखा देगी। मुझे इन तस्वीरों को डिस्क्राइब करने तक की भी जरूरत नहीं है, आप एक नजर देखिए, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि लोग अभिनेताओं के सरकार के समर्थन को किस नजर से देख रहे हैं। मोरल ऑफ द स्टोरी ये रहा कि अब अभिनेताओं को सरकार का चमचा घोषित कर दिया गया है। तो ये थे कुछ मुद्दे जो आज सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय रहे। कल शाम आपसे फिर इसी सेगमेंट में मुलाकात होगी and we will once again update you with what's trending. अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे हैं वरुण झा और आप देख रहे हैं Janta Junction.